नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। आइए देखते हैं देश विदेश के प्रमुख खबरें। मणिपुर में डीसी एसपी ऑफिस में तोड़फोड़, आग लगाई, तिरंगे का अपमान, दो की मौत। रूस, अमेरिका, ईरान की नेवी का मिलन करा रही भारतीय नौसेना। पेटीएम पेमेंट्स बैंक की सेवा 15 मार्च तक बढ़ी, आरबीआई ने कहा। रूस पुतिन की सत्ता को चुनौती दे रहे हैं नवेलनी की साइबेरिया की जेल में रहस्यमयी मौत। रिटर्न में देरी पर मुख्य विपक्षी पार्टी पर कार्रवाई, आयकर ने कांग्रेस के बैंक खाते फ्रीज किए। अपीलेट ट्रिब्यूनल ने रोक हटाई। अश्विन के टेस्ट में 500 विकेट, सबसे तेज भारतीय। स्पाइस जेट के चेयरमैन ने लगाई गो एयर की बोली। अयोध्या में दिन में एक घंटे बंद रहेंगे राम मंदिर के कपाट। तेलंगाना में जातिगत सर्वे के लिए विस में प्रस्ताव पेश। जेट के फाउंडर नरेश गोयल को कैंसर, जमानत मांगी। हल्द्वानी में हिंसा भड़काने के पीछे पाकिस्तान के टूलकिट का हाथ। पाकिस्तान में चुनाव में धांधली के विरोध में सड़कों पर आवाम। नई दिल्ली में अलीपुर में दो गोदामों में आग, मरने वालों की संख्या बढ़कर 11 हुई। तेलंगाना में ईडी ने फेमा मामलों में किंग्स ग्रुप के कार्यालयों पर सात जगह छापेमारी की। मिस्र में 30 देशों के करीब दस हजार लोगों ने रन फॉर गाजा मैराथन में हिस्सा लिया। अमेरिका में दंपति और बच्चों की मौत में खुलासा, आनंद ने ही पत्नी को गोली मारी। गैर जर्मन लोगों को देश निकालने की साजिश रच रहे हैं नवनाजी और एएफडी। न्याय यात्रा में बिहार में राहुल गांधी के सारथी बने तेजस्वी। हरियाणा में उद्घाटन कार्यक्रम व सार्वजनिक सभा, कांग्रेस के लोग अब जय सिया राम का नारा लगा रहे हैं, मोदी जी ने कहा। बंगाल में भाजपा कांग्रेस टीम को संदेश खाली जाने से रोका, सुप्रीम कोर्ट पहुंचा मामला। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।